ओम साहिराम जैसाहिराम जैसे कि आप सबको पता है कि आज हमारा नौवा दिन है साइज बाबा की मंदिर के चलिएगा तो चलिए मैं निकल पड़ी हूँ घर से तो देखिया आज भी फिर से बारिश हो रही है और कितना अच्छा वैदर रोज हो रहा है लेकिन गर्मी तो उतनी है हुमेडिटी बहुत है तो देखिया कितनी ग्रेमरी भी हो रही है और ये है अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट कितना सुंदर वैदर हो रहा है पीछे देखिये और मैंने दो दिये लिए जैसे मैं लेती हूँ दो दिये और एक फ्लावर लेती हूँ बाबा के लिए रोस गुलाब का फूल और चलिए बाबा की मंदिर चलते हैं बाबा की दर्शन कर लो आप सब लो और फटा-फट मंद के दिये तो बाबा की आरती में भार सी उतार लेती हूँ तो देखिये हम लोगों की तरफ से बाबा के लिए दूधी पक चल गए है चलिए अंदर चलते हैं तो चलिए आए मेरे साथ अंदर चलिए तो बाबा की दर्शन करते हैं ये है बाबा की द्वार का माई तो चलिए आई ये अंदर चलते हैं बाबा की दर्शन करते हैं और blessings लेते हैं कितना सुन्दर बाहर से मंदिर कितना सुन्दर लगता है तो सूचिए अंदर जाकी कितना अच्छा फील होता होगा तो चलिए बाबा की दर्शन करते हैं बाबा को पर नाम करते हैं बाबा से आशिरवाद लेते हैं आशिर लेते हैं बाबा को पर नाम करते हैं तो देखिए बाबा कैसे blessings दे रहे हैं आप सभी को और ये है बाबा का शायन का अक्ष यहां बाबा सोते हैं और बहुत सुंदर सुंदर सवरूप लगे हुएं बाबा की जो जीवनी से related हैं बहुत अच्छा लगता है देखकर और मैं रोज देखते हूं रोज दो-दो मिनट तक निहारती हूं मैं तो बाबा का आज का संदेश आप सब के लिए है बाबा कहते हैं कि मेरे बच्चों मैं चानता हूं कि तुम शिर्डी आना चाते हो और मैं भी तुमसे मिलने के लिए उतना ही व्याकुल हो जितना कि तुम मुझसे मिलने के लिए व्याकुल हो और इस म वने आपके लिए कितना सुन्दर संदेश भेजा है तो चलिए आईए मेरे साथ मिलकर दुआर का माई के दर्शन करिए तो यह था बाबा का आज का 9th दे का मंदिका चलिएगा तो कल फिर से मिलते हैं दसवे दिन में तो जरूर आप रुप देखना मत भूलिएगा और ओम साहिरम जै साहिरम जिसको अच्छा लगए व्लोग तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा ओम साहिरम जै साहिरम बाबा बलेस अस ओल